नमस्कार दूस्तो मेरा नाम रमेश है और आज मैं आपको इस वीडियो में बतलाऊंगा कि कितने भी पुराने रेडियो अगर आपके पास फिलिप्स का है तो उसको फिर नई तरीके से बजाने के लिए क्या-क्या पार्ट को आपको चेंच करने परेंगे जैसे रेडियो कितनी भी पुरानी रखी हुई है उससे मतलब नहीं है आपकी रेडियो की खराबी आएगी तो जो मैं इसमें बतलाता हूँ चेंच करने के लिए बस उतना ही खराबी आएगी उससे ज़्यादा आपको चेंच करने की नवत नहीं आएगी तो सबसे पहले बात करते हैं कि पुरानी रेडियो में ये एक दो तीन चार अगर चार ट्रीमर लगा हुआ है किसी किसी में दो लगा हुआ रहता है किसी किसी में तिन लगा हुआ रहता है है तो कुछ साथ पूराना रेडियो हो अप को जितने भी यह ट्रीमर है यह सभी को आपको न्यूँ लगा देना है, change कर देना है सबसे पहला काम आपको यही करना है, इसके बाद आपको यह देखना है कि band swich काम करता है सही तरीके से की नहीं, कि कितने में क्या होता आते हैं और फिर छोड़ देते हैं तो यह बेंड का प्रोब्लम रहता है यह हिलते रहते इस वर्शे तो इसमें वैल डालने चाहिए हो जाता है ठीक है अगर नहीं सही होता है तो आप इसको चेंज कर दें यह दो प्रोब्लम हुआ और तीसरा होता है यहां का गेंग इन में क्या होता है बहुत पुराने हो जाने के बाद इसमें कुछ जहराहट की आवाज आती है जिस कारण से यह खराब हो जाता है अगर जहराहट की आवाज आ रही है तो आपको सीधा ही इसको चेंज कर दें गाल कर दो चेंज हो बदूर हो गया है और क्योंता में होता है आपको इन मैंसे को हैं अगर कोई तूटबशां गया है तो आपको चेंज करने प्रें गया तो तूटे अपूटیں नहीं है तो-" कॉईल गुमा करके आप इसकों एर जेस्ट कर सकते कि यह सब हैं को को सिपतेने हें और वा churches करने हो दिए क्यांता कहीं कहारे ईसर हो रिचेंस अगर आपको खराफ हो चुके हैं जाग किस्टर में आपकी खराफ हो चुकी है तो यह मी को आपको चेंज कर देने हैं बस इस से ज्याद आपको खराफ颍 नहीं आती है तो चलिए आज के भीडिकल पसे तना है वीडियो लास्ट आम तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद